हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे न्यू पैटर्न क्लोज टेस्ट सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, और ये क्लोज टेस्ट बैंकिंग के प्री और मेंस दोनों ही एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट वोकेबलरी भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो क्लास को। देखिए, एक ये वर्ड है जो काफ़ी बार रिपीट हुआ है बैंकिंग एग्जाम्स में, नॉन प्लस्ड। ठीक है, नॉन प्लस्ड का मतलब क्या होता है? नॉन प्लस्ड का मतलब होता है परप्लेक्स हो जाना, पूरी तरीके से कंफ्यूज्ड हो जाना, उसको हम बोलते हैं नॉन प्लस्ड। तो यहाँ पर चूंकि सिमिलर वर्ड पूछा है बेस्ट एक्सप्रेस, देखिए यहाँ पर डायरेक्शंस में लिखा हुआ है in the following questions out of the five alternatives choose the one which which best expresses the meaning of the given word. तो यहाँ पर आपको इसका सिनोनिम आपको बताना है। ठीक है, तो सिनोनिम और एंटोनिम के क्वेश्चंस करने से पहले यहाँ पर आपको डायरेक्शंस दिए रहते हैं, तो उनको आप जरूर पढ़ें और यह पता लगाएं कि इसमें आपको सिनोनिम बताना है या एंटोनिम बताना है। तो यहाँ पर इस वर्ड का आपको सिनोनिम बताना है और इसका सिनोनिम होगा परप्लेक्स्ड या कंफ्यूज्ड। ठीक है, एक्सप्लिकेट जो वर्ड है इसका मतलब होता है एक्सप्लेनेशन या एक्सप्लेन करना। यहाँ पर हम कुछ वर्ड्स देखते हैं, नॉन प्लस्ड, इसका मतलब क्या है? कंफ्यूज्ड, और इसके लिए एक वर्ड और यूज होता है कंफ्यूज होने के लिए, फ्लमॉक्स्ड। ठीक है, तो एक ये वर्ड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज्ड इसका मतलब होता है नॉन प्लस्ड का। और एक्सप्लिकेट का मतलब होता है एक्सप्लेन, स्पेल आउट और इल्यूसिडेट। ये तीन वर्ड्स आपको ध्यान रखने हैं। एक्सप्लेन, स्पेल आउट ये फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को डिस्क्राइब करना, और इल्यूसिडेट, ये तीन वर्ड्स हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। ट्रेवेस्टी, ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है, इस इस वर्ड को भी मैंने दो तीन बार देखा है एग्जाम्स में। और ट्रेवेस्टी क्या होता है? A false, absurd or distorted representation of something. The absurdly lenient sentence is a travesty of justice. Travesty का अर्थ होता है किसी चीज का मखौल उड़ाना, किसी चीज की मौकरी करना, जिसको हम स्पूफ भी बोलते हैं। Spoof actually it's a kind of satire, ठीक है, जिस पर व्यंग करते हैं, हंसी उड़ाते हैं, किसी व्यक्ति की मौकरी करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं स्पूफ। तो ट्रेवेस्टी का इक्विवेलेंट जो वर्ड होगा वो होगा स्पूफ। ठीक है, सोलेमनिटी, सोलेम का मतलब होता है सीरियस, तो सोलेमनिटी का अर्थ होगा सोम्बरनेस, ग्रेविटी और सीरियसनेस। ये तीन वर्ड्स आपको याद रखने हैं। ठीक है, ट्रेवेस्टी से रिलेटेड एक वर्ड और मुझे ध्यान आ रहा है, ट्रेजेक्ट्री। ठीक है, ट्रेजेक्ट्री का मतलब पाथ होता है, पाथ। चलिए आगे देखते हैं विंसम। विंसम का अर्थ होता है कोई भी आ, कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसी वस्तु, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो आप जो काफी अट्रैक्टिव है, अपीलिंग है। ठीक है, विंसम स्माइल जैसे हम बोल सकते हैं।
तो यहाँ पर इसका सिनोनिम होगा क्यूट, ठीक है, क्योंकि ऑकवर्ड का मतलब होता है भद्दा या बेकार, ग्रोटेस्क का मतलब होता है डिस्टॉर्टेड या अगली, और हिडियस का मतलब भी अगली होता है, और पोल्ट्री का मतलब बहुत छोटा जो अमाउंट होता है उसको हम बोलते हैं पोल्ट्री। तो यहाँ पर इन वर्ड्स के हम सिनोनिम और एंटोनिम्स देख लेते हैं। विंसम अट्रैक्टिव और अपीलिंग होता है, एंटोनिम उसका होगा रिपेलेंट, जैसे मॉस्किटो रिपेलेंट होता है जो जो मॉस्किटोज को दूर भगाता है, तो विंसम का रिपेलेंट जो होगा वो एंटोनिम होगा, अट्रैक्टिव और अपीलिंग इसके सिनोनिम्स होंगे। ग्रोटेस्क का अर्थ होता है डिस्टॉर्टेड, अगली, ग्रॉस। हिडियस का अर्थ भी रिपल्सिव और अगली होता है, ठीक है। और पोल्ट्री का अर्थ होता है वर्थलेस, मीजली, वर्थलेस, ट्रिवियल और पेटी, जैसे हम बोलते हैं पेटी अमाउंट, एक छोटा सा अमाउंट, ठीक है। ट्रिवियल, ट्रिवियल इश्यूज मतलब छोटे छोटे इश्यूज, वर्थलेस मतलब जिसकी कोई कीमत नहीं है, रिपल्सिव और हिडियस एक ही वर्ड है, ठीक है। ग्रोटेस्क का अर्थ होता है डिस्टॉर्टेड, विंसम का अर्थ होता है अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव और अपीलिंग। यहां पर आपको अपोजिट वर्ड बताना है, आप डायरेक्शन में ऊपर देख सकते हैं अपोजिट वर्ड यहां आपको बताना है। तो स्टॉलिड, स्टॉलिड का क्या मतलब है? स्टॉलिड का मतलब है जो एकदम डल है। देखिए स्टॉलिड को कई सेंसेस में हम यूज करते हैं। एक, एक अर्थ, एक अर्थ इसका होता है इम्पैसिव, मतलब जिसके अंदर सेंस, सेंसिटिविटी नहीं है या जो सेंसिटिव नहीं है, ठीक है, अनरिस्पॉन्सिव है या डल है या इम्पैसिव है, उसको हम बोलते हैं स्टॉलिड। तो इसका एंटोनिम क्या होगा? इसका एंटोनिम होगा आपका इंटेलिजेंट, ठीक है। बाकी के वर्ड देखते हैं। सुपाइन, इसका मतलब होगा लाइंग फेस अपवर्ड या प्रोन या प्रोस्टेट। इसका एक अर्थ और होता है वीक और यील्डिंग भी इसका अर्थ होता है इस सुपाइन का। स्टोलिड का अर्थ होता है इम्पैसिव, ठीक है। ऑप्ट्यूस का अर्थ होता है डल विटेड, मोटी बुद्धि वाला या जो वीक है। स्टोइक का क्या मतलब है? स्टोइक का अर्थ होता है जो पेन और प्लेजर को बिना किसी इमोशंस के टॉलरेट कर सकता है, can endure pain and pleasure without showing any emotion. और एब्स्ट्रूस का मतलब होता है पजलिंग और मिस्टीरियस। तो ये वर्ड्स हैं। वेरेसिटी, ये ये भी काफ़ी कॉमन वर्ड है वेरेसिटी। वेरेसिटी का अर्थ होता है सच्चाई या ट्रुथफुलनेस, ठीक है। तो इन वर्ड्स को देखते हैं। डिसीट का मतलब होता है धोखा, डिसेप्शन इसका नाउन फॉर्म है। क्रेडिबिलिटी मतलब रिलायबिलिटी, प्रिसीशन मतलब एक्यूरेसी, वेरिटी का मतलब भी ट्रुथफुलनेस होता है, फिडेलिटी का अर्थ होता है लॉयल्टी। तो यहाँ पर कुछ वर्ड्स हम देखते हैं, वेरेसिटी, ट्रुथफुलनेस, जेन्युइननेस, डिसीट का अर्थ होता है डिसऑनेस्टी, और ट्रेचरी, ट्रेचरी भी काफ़ी कॉमन वर्ड है।
ठीक है, वेरिटी का अर्थ भी ट्रुथ होता है जिसका एंटोनिम फिक्शन होगा। क्रेडिबिलिटी का क्या अर्थ है? क्रेडिबिलिटी का रिलायबिलिटी और ट्रस्टवर्दीनेस, कोई भी ऐसी चीज जिस पर हम विश्वास कर सकते हैं वो होगा क्रेडिबल। प्रेसिशन का अर्थ होता है एक्यूरेसी और फिडेलिटी का अर्थ होता है लॉयल्टी। <clears throat> तो इस तरीके से ये पांच वर्ड हैं जो कि काफ़ी कॉमनली यूज होते हैं, बैंकिंग एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। और अब हम देखते हैं एक न्यू पैटर्न क्लोज टेस्ट। इस न्यू पैटर्न क्लोज टेस्ट में आपको क्या करना है, देखिए क्लोज टेस्ट को मैं आपको ट्रिक के बेस पर समझाऊंगा। जैसे कि मैं आपको आ, सारे क्वेश्चंस की ट्रिक बताता हूं, तो इस क्लोज टेस्ट को भी हम ट्रिक के बेस पर करेंगे, क्योंकि क्लोज टेस्ट बैंकिंग एग्जाम्स में जो आते हैं, आरसी बैंकिंग एग्जाम्स में जो आते हैं, they are technical in nature. उनकी जो लैंग्वेज होती है काफ़ी टेक्निकल होती है, काफ़ी उसमें टेक्निकल वर्ड्स आते हैं। जैसे इसमें आप देखिए एफ डी आई आ रहा है, इसमें एक इनफ्लोज आ रहा है, एनुअली आ रहा है, आ रहा है इसमें बिलियन आ रहा है, ठीक है, काफ़ी सारे इसमें टेक्निकल वर्ड्स हैं। इंडिजेनस है, कैपेसिटी है, तो ये सारे वर्ड्स जरूरी नहीं है कि सभी स्टूडेंट्स को पता हो, लेकिन उसके बावजूद भी आप इस तरह के क्वेश्चंस को सक्सेसफुली एक्यूरेसी के साथ कर सकते हैं। तो इसमें ट्रिक क्या आपको अपनाना है, जो मैं ट्रिक आपको बताता हूं सारे क्वेश्चंस में वही मैं आपको बताऊंगा। देखिए 27 years after the industrial policy of 1991, इसमें इंडस्ट्रियल पॉलिसी की बात हो रही है, ठीक है। अब इंडस्ट्रियल पॉलिसी यहां पर क्या है, इंडस्ट्रियल पॉलिसी किस पार्ट ऑफ इसकी स्पीच को बिलोंग करता है? इंडस्ट्रियल पॉलिसी एक नाम है, ठीक है, ये नाउन है। मतलब यहां पर आपको क्या चाहिए, यहां पर आपको एक एडजेक्टिव चाहिए जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी के साथ जा सके और उसको मॉडिफाई कर सके, ठीक है। यहां पर आपको एक एडजेक्टिव चाहिए और ऐसा एडजेक्टिव चाहिए जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी के साथ मैच कर सके। अब आपको क्या करना है, ऑप्शंस में देखना है। मतलब जब आप क्वेश्चन का आंसर देते हैं तो आपको ऑप्शन और ब्लैंक ये दोनों साथ में देखना है। अब देखिए, क्या आप स्क्रूपुलस इंडस्ट्रियल पॉलिसी बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते, क्योंकि स्क्रूपुलस का मतलब होता है dishonest. Close close industrial policy का क्या मतलब होगा? कोई मतलब नहीं होगा। लैंडमार्क इंडस्ट्रियल पॉलिसी बोल सकते हैं। लैंडमार्क का मतलब होता है कि एक ऐसी पॉलिसी जहां से आ, काफी सक्सेस मिली है और जो एक एक माइलस्टोन की तरह रहा है, ठीक है। It has been a very landmark industrial policy, ऐसे आप बोल सकते हैं। शार्प इंडस्ट्रियल पॉलिसी नहीं बोल सकते, असेटिंग इंडस्ट्रियल पॉलिसी नहीं बोल सकते। तो इस क्वेश्चन में आपको करना क्या है, यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आपको ऐसे दो वर्ड सेलेक्ट करने हैं जो एक ब्लैंक में दोनों ही वर्ड्स फिट होने चाहिए। एक ब्लैंक में दोनों ही वर्ड्स फिट होने चाहिए। अब इसमें देखिए कॉमन सेंस क्या है, इसमें कॉमन सेंस ये है कि यदि फर्स्ट वर्ड फिट होता है और आपको आप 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 कॉन्फिडेंट हैं <clears throat> सॉरी आप कॉन्फिडेंट हैं कि फर्स्ट वर्ड यहां पर पूरी तरीके से फिट होगा, तो सेकंड वर्ड तो अपने आप फिट होगा ही, क्योंकि इसमें ऐसा नहीं हो सकता कि एक वर्ड फिट हो रहा है और एक वर्ड फिट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यदि ये फिट हो रहा है तो ये भी अपने आप ही फिट हो जाएगा। वाटर सेट वाटर सेट भी हम माइलस्टोन के लिए ही बोलते हैं। तो यहां पर आपका आंसर होगा थर्ड। देखिए इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना होता है, ठीक है। 27 years after the landmark industrial policy of 1991, 1991 में एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई थी। A new avatar is before the cabinet for its, मतलब इन 1991 में एक पॉलिसी आई थी और अब क्या है, अब एक न्यू वर्जन, इसका एक नया वर्जन है कैबिनेट के सामने है। तो जब पॉलिसी कैबिनेट के सामने जाती है, उसका ड्राफ्ट जाता है, तो कैबिनेट का काम क्या होता है, कैबिनेट क्या करता है उसको, सिंपल सा, सिंपल सा एक लॉजिक है। A new avatar, a new avatar is before the cabinet for its, for its मतलब यहां पर आपको क्या चाहिए, नाउन चाहिए। अब ड्राफ्ट जब कैबिनेट के सामने जाएगा तो, तो कैबिनेट क्या करेगा उसको, या तो अप्रूव करेगा या डिसअप्रूव करेगा, मतलब अप्रूवल के लिए वो कैबिनेट के सामने जाएगा। तो यहां पर आपका आंसर क्या होगा, अप्रूवल और कंसीडरेशन, सेकंड इसमें आपका आंसर होगा। ये देखिए इस तरीके से यदि इन क्वेश्चंस को करते हैं तो 3 से 4 सेकंड में एक क्वेश्चन का जवाब आप आसानी से दे सकते हैं। और ये जो क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूं, ये जो क्लोज टेस्ट आप कर रहे हैं इस समय, ये बैंक पीओ मेंस एग्जाम का क्लोज टेस्ट है। This comes as an extension of the Make in India program, which was essentially meant to direct FDI inflow. देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मतलब इसका समझते हैं कि जो अभी इसका जो नया वर्जन आ रहा है इंडस्ट्रियल पॉलिसी का, 1991 की जो पॉलिसी थी उसका नया वर्जन आ रहा है, ये एक एक्सटेंशन है और मेक इन इंडिया प्रोग्राम का ये एक्सटेंशन है, which was essentially meant to direct FDI inflow. Make in India का मेन पर्पस क्या है कि एफडीआई इनफ्लोज को बढ़ाना, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना, ठीक है। So far concentrated in a clutch of service sector such as finance, electronics and telecom. मतलब अभी तक एफडीआई जो आया है वो इन फील्ड्स में आया है, फाइनेंस में, इलेक्ट्रॉनिक्स में और टेलीकॉम में। इनटू मैन्युफैक्चरिंग, मतलब अब, अब क्या करना है, अब मैन्युफैक्चरिंग में एफडीआई को लाना है। अभी तक कहाँ था, अभी तक फाइनेंस, इलेक्ट्रॉनिक्स या टेलीकॉम में था, लेकिन अब मैन्युफैक्चरिंग में एफडीआई इनफ्लो को बढ़ाना है और इसलिए इसकी एक नई पॉलिसी लाई जा रही है जिसको, जिसको यहाँ पर एक न्यू अवतार बोला गया है। अ ड्राफ्ट वर्जन, देखिए यहां पर वर्ड यूज हुआ है अ ड्राफ्ट वर्जन। तो ड्राफ्ट वर्जन मतलब जब, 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 जब कोई भी पॉलिसी फाइनलाइज नहीं होती, एक रॉ फॉर्म में होती है, तो उसको हम बोलते हैं a draft version. A draft version of the industrial policy was, was in the public domain. Public domain में कोई भी चीज जब आती है, कोई भी, अ, कोई भी चीज को फाइनलाइज करने से पहले उस, उसको पब्लिक के सामने या पब्लिक डोमेन में रखा जाता है, ठीक है। पॉलिसी वॉज, तो यहां पर क्या वर्ड चाहिए आपको, यहां पर देखिए क्या वर्ड देखते हैं, क्या क्या ऑप्शन है इसमें। रिगार्ड और डिसडेन नहीं आएंगे, कैप्ट और allotted, it was kept in the public domain, ठीक है, it was kept in the public domain आप एक बार बोल भी सकते हैं, लेकिन आप it was allotted in the public domain नहीं बोल सकते, यानी फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल ही गलत है। It was made in the public domain नहीं, ये बिल्कुल ही कोई सेंस नहीं बन रहा। It was approved in the public domain, कोई सेंस नहीं बन रहा। It was left in the public domain, कोई सेंस नहीं बन रहा, ठीक है। It was placed in the public domain, यहां पर एक सेंस बन रहा है कि इसको पब्लिक डोमेन में रखा गया, और प्लेस्ड का इक्विवेलेंट है पुट।
ठीक है, तो यहाँ पर ये दोनों ही ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हैं। तो यहाँ पर थर्ड में आपका आंसर होगा फाइव। तो bank PO exam particularly mains exam में आपको इस तरह के क्लोज टेस्ट देखने को मिलेंगे, जिसमें क्लोज टेस्ट, क्लोज टेस्ट का कंटेंट जो रहेगा काफ़ी काफ़ी बड़ा रहेगा, लेकिन उसमें जो फिलर्स रहेंगे या ब्लैंक रहेंगे वो काफ़ी कम रहेंगे। ठीक है, देखिए कितना बड़ा ये पैसेज है, लेकिन इसमें केवल पाँच फिलर हैं। तो हम आगे बढ़ते हैं। Which rightly identify core concern, infrastructure, labour market constraint, slow technology adoption, inadequate R and D spending, research and development spending, and fallouts of free trade pacts. The policy aims at creating global brands and raising FDI inflow $200 billion. ये यहाँ पर इस पॉलिसी का पर्पस है, इसका एम बताया है यहाँ पर। Annually from 60 billion dollar level at present, having moved up several ranks in the ease of doing business index. Ease of doing business index के बारे में आपको पता होगा, ठीक है, कि किस कंट्री में बिजनेस करना काफ़ी सरल है, ये ये रैंकिंग निकलती है, इसका इंडेक्स निकलता है। The idea is to become a key, key player in the global digital scene. The creation of jobs uh, in a scenario of automation remains an remains an यहाँ पर कुछ वर्ड और होना चाहिए था। Remains an फोर में हम देखते हैं remains an problem actually होना चाहिए कि uh, जो जॉब क्रिएशन का जो प्रॉब्लम है वो एक वो हमेशा से रहा है इंडिया में, ठीक है। In the global digital scene the creation of jobs in a scenario of automation, मतलब सारी इंडस्ट्रीज में ऑटोमेशन हो रहा है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा कंप्यूटर यूज हो रहे हैं, तो ऐसी सिचुएशन में जॉब क्रिएशन जो है वो अपने आप में एक काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। तो जॉब क्रिएशन प्रॉब्लम रही है, यहाँ पर एक्चुअली एक वर्ड और होना चाहिए, आ, कुछ प्रॉब्लम से रिलेटेड कुछ वर्ड होना चाहिए। तो यहाँ पर स्टेडी, ऑब्स्टिनेट, इफेक्टिव प्रॉब्लम, जो जॉब क्रिएशन की जो प्रॉब्लम है वो कैसी है, वो वो परमानेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लगाएंगे अबाइडिंग और एवरलास्टिंग, क्योंकि एवरलास्टिंग जॉब क्रिएशन की प्रॉब्लम हमेशा रहती है, अबाइडिंग मतलब परमानेंट। तो यहाँ पर आप remains an remains an abiding issue या अबाइडिंग प्रॉब्लम, यहाँ पर कुछ वर्ड मिसिंग है एक्चुअली इसमें। As an overall strategy, the proposed draft marks a continuation of the process that began in 1991. मतलब उन्नीस सौ इक्यानवे में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो प्रोसेस स्टार्ट हुआ था उसका ये कंटिन्यूएशन है। India has progressively reduced both its trade and financial barriers, which infused the business ecosystem with a, with a new energy. The phased manufacturing program PMP, which mandated a level of local sourcing as a condition uh, for exports, was a फिफ्थ में was liberalized investment regime of the 1990, it helps in the creation of indigenous capacity in auto and telecom. The phased manufacturing program which mandated a level of local sourcing as a condition for exports was a of a liberalized investment regime. मतलब यहाँ पर आपको कैसा वर्ड चाहिए? यहाँ पर आपको एक ऐसा वर्ड चाहिए जो लिबरलाइज्ड इन्वेस्टमेंट रिजीम को इसको मॉडिफाई करे, ठीक है। तो which mandated a level, level of, uh, local sourcing as a condition for exports was a, तो फिफ्थ में क्या आ सकता है? Heart, centre, linchpin, theorem, base, rule, corner stone, mainstay. मतलब कॉर्नर स्टोन और मेन स्टे का मतलब है कि ये मेन फीचर था, ठीक है। Manufacturing program, manufacturing program which manufactured a level of local sourcing as a condition for exports was, was a mainstay of a liberalized investment regime of the 1990. 1990 में जो लिबरलाइजेशन आया है उस लिबरलाइजेशन की, आ, का, का मेन पॉइंट क्या था? मेन पॉइंट ये, ये इंडस्ट्रियल पॉलिसी थी 1991 की, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सही जो ऑप्शंस होंगे वो होंगे कॉर्नर स्टोन और मेन स्टे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा कॉर्नर स्टोन और मेन स्टे। तो इस तरीके से क्लोज टेस्ट को करना है। जरूरी नहीं है कि देखिए एग्जामिनर क्या चाहता है, एग्जामिनर चाहता है कि आपको इंग्लिश की अंडरस्टैंडिंग हो, इंग्लिश की बेसिक समझ हो। ये जरूरी नहीं है कि सारे वर्ड्स आपको पता हो या पैसेज आपको अच्छे तरीके से समझ में आए। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। और ये बैंक पीओ मेंस लेवल का एक, एक क्लोज टेस्ट मैंने लिया है। तो बैंक पीओ मेंस में जो क्वेश्चन आते हैं उनसे आपको नर्वस होने की, घबराने की या डिस्करेज होने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह के क्वेश्चंस को भी आप आसानी से कर सकते हैं। इससे पहले भी मैंने एक क्लोज टेस्ट अपलोड किया था, तो उसमें भी मैंने कुछ बेसिक ट्रिक्स बताई थी आपको, और इसमें भी मैंने कुछ ट्रिक्स बताई हैं। ट्रिक और कॉमन सेंस को आपको अप्लाई करना है सभी सब्जेक्ट्स में। मैं बार-बार बोलता हूं कि सभी सब्जेक्ट्स में आपको ट्रिक और कॉमन सेंस को ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई करना है। अब यहाँ पर मैंने ट्रिक क्या बताई है आपको, जैसे यहाँ पर मैंने बताया कि इंडस्ट्रियल पॉलिसी है, तो यहाँ पर एडजेक्टिव चाहिए अब जो मॉडिफाई कर सकता है इंडस्ट्रियल पॉलिसी को, तो इसके साथ मैंने ऑप्शन बताया कि ऑप्शन आपको देखना है, ठीक है। यहाँ पर ये सभी में मैंने सभी मैंने आपको ट्रिक बताया है कि कहाँ से किस तरीके से वर्ड्स को आप लिंक कर सकते हैं। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना रहता है। यदि कोई भी फीडबैक आप देना चाहते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो क्लास के बारे में, तो इस ईमेल आईडी पर आप दे सकते हैं और इन कॉल एंड व्हाट्सएप नंबर पर भी आप अपना फीडबैक दे सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.